2010 के जन्वरी में जब कलकता बूक फैर होता है उसमें एक बड़े राइटर औरहान पामू काई होए थे उनका एक स्टेट्मेंट मैंने टेली लाप में पड़ा है जो साहिद आप भी सस्क्राइब करते हैं अभी फोड़ा देर पहले आपने बोला है तो यह स्टेट्मेंट जब इतने बड़े लेखक के पास पहने पाया तो वो मेरे लिए एक स्टैम के तरह था मैं पुरा यह हो गया कि मुझे काम करना है तो संताली में करना है बाकी मासाओं को मैंने छोड़ दी वो संताली में काम करने लगा और जिसके वजह से यह हुआ कि हमारे कलगत्ता में बहुत पुरानी संस्ता है जिसे करते हैं अन्हों ने मुझे इनवाइट किया और अपना में मोशिद दिया कि आप साहित के लिए काम कर ला है आप हमारे साथ काम करें और वहां से पुब्रेशिंग का काम स्टार्ट हुआ उनका एक जगन चलता है जो हमारा हो गया जुग स्रीजों उसके लिए मैं ल अपने लिए और इस तरह से लगभग 40 से ज़्यादा कहानिया मेरी चप चुकी है और कि आप मैं चुकी गड़ी देख रहा है तो मेरे थीम के बारे में आता हूं मैं क्या लिखता हूं कि शुरुआत में तुम मैंने अपने आप के लिए लिखा मेरे अंदर में जो टर्मॉइल्स थे मेरे जो परस्नल प्राइसिस थे उनको एक स्पेस गया है लेकिन इसके बाद मैंने जो थीम बगड़ा उसको मैं अगर कैटेग्राइज करा हूं तो इस तरह से बोल सकता हूं कि आप सोशल ट्रांस्फरमेशन आप संताथ कि सेकेंडली मैंने जो कहानियां लिखी है उसमें आदिवासी वर्ल्व्यू एंडियर फिलोस्पी वेय ओफ लाइफ जिवन दर्शन है और तीसरा एंग्स्ट अमूंड है उनके बीच का जो एंग्स्ट है और साथ ही साथ उनक इसके अलावे मैंने कुछ कहानियों में सोचा जो पिरियड जो पिरियड अभी चलुडा है जिसका हम अब्जर्वेशन कर रहे हैं जिसको हम समझ रहे हैं उसका डॉक्यमेंटेशन जरूरी है और इसके लिए मैं बापी सब को भी प्रियूर्व करता था और इसके अलावे जो हमारे मेम्रीज हैं जो साथ कल कल के बच्चे जो आएंगे जो नेक्स जेरेशन की बच्चे आएंगे उनके पास वो नहीं रहेगा क्योंकि वहां ग्याप हो जड़ा है तो अपने मेम्री को समेटना होगा और उनके लिए प्रसूत करना होगा इंग ब्रिजब करना होगा ताकि जो हमारा लिगेशी है हमारे पॉरफादर्स का वो लिगेशी हम दुसरे तक पहुचा सके यह जो था पॉइंट था मेरा लिखने का और पाच्वा और मॉस्ट इंपोर्टन पॉइंट यह है तो सेलेब्रेट माय ओन आइडेंटिटी माय ओन कल्चर एंड ट्रेडिशन मैं इसलिए भी लिखता हूँ ताकि मैं अपने कल्चर को ना सिर्फ खुब जीवों उसको सेलेब्रेट करो कम्यूंटी में और बाकी सब लोग भी उसको देखे और सेलेब्रेट करें कि वी यह सब मेरी कहानियों की मूलब आते हैं अगर समय का इजाज़त है तो एक दो कहानी का मैं फ्रोसंचिप बढ़ाँ पड़के तो समद्धनिया आगा है इस किताब का पहला की कहानी है यह इलस्टेशन के साथ है इसलिए मैं दिखाना चाहरा हूँ इसका मैंने टाइटल त्याहां टांगरा मजी तो अंग्रेजी में इसको बोल सकते हैं कि केटल हैड़ मतलब डांगरा हो गया बैल और बंजी हो गया जो हैड़ मैंने दो बॉन को कोईंड किया तो यह कहानी बेसिकली मेरे गाओं की है, मेरे मैम्मरी से है और जो मैने सुना है. मैं उसको डॉक्युमेंट कर रहा हूं, उसको next generation से transfer करने कोसिस कर रहा हूं. और शाथ मैं इसमें जो हमारे community का social values है, उसको मैंने इसमें as a moral दिखाने का कोसिस किया है जो कहानी के अंद मैं है. तो सुरू में हमारा गाउं किस तरह से बना और यहां कैसे लोग आए ग्लैंस कैसे बने और क्या क्या कबूज थे और डिफरेंट पीपल के बीच में इंटर मिंगलिंग कैसे हुआ इसके बारे में मैंने लिखा आए इसमें और अब लग मैं इंटर्स्टिंग प्रटागनिस्ट के बारे में बता बता चाहूंगा इसमें एक्सली जो दो प्रटागनिस्ट है वह एक मेरे दादा जी है और दूसरे मेरे नाना जी और दोनों सेम एज के थे और उन लोगों ने अपने जब वो ग्रोवत हो रहते तो क्या क्या सीखा किस तरह से उनका परवरिस हुआ और किस तरह से कम्यूंटी के वैल्यूज उनमें आया यह सब मैंने दिखाया है और जब उन पर किसे रिस्पॉंसिब्लिटी आती है गाओं कम्यूंटी को एक रास्ता दिखाने का तो किस तरह डिसीजन लेते हैं एक्शली इसी सब मुद्वों पर मेरा यह कहानी बेस्ट है तो लास्ट में कि कहानी यह दो जन है प्लस में और एक जन है जो गरीब है जिसके नाम पर यह क पर पकड़ा जाती है तो एक जोड़ा गाय वेल को चोरी करके बेचने जाना कि तुब पकड़ा जाता है और विलेज कॉंसिल सोता है और हम लोगों में मोड़न मनजी का सिस्टम है इसमें बड़ा क्राइब होता है तो पांच गाओं के हेड्मेंट जमा होते हैं और उसका कि अच्छ में उस समय लोगों को लगा कि यह तो ब्लार क्राइब है तो बहोत सारी जमा हुए हजारों करने और और फैसला सुनाने का जो जमिवारी था तो जन पर ताख्रकिनक्न मेरे नदा जी थे एक चूर stiffness नाना जी दादा जी उसके यह होते थे तो जो पब्लिक है वहां जो गैदर हुए है उन्हों सब के मन में यह चल रहा था एक गुसा था कि चुरी किया है इसको सक से सक पॉनिस्मेंट क्या जाए और ताकि अगला कोई करें नहीं तो कोई मतब अन्रियलिस्टिक को लोग पनिस पाने में जो की पॉसिबल नहीं या फिर डाउस निकालो तो जब डिसीजन मेने की बारी आई तो मेरे नाना जी ने दादा जी को क्यो दिया कि आप मेरे असिस्टेंट को आप उसको डिसाइड परो कि क्या करोगे तो उन्होंने एक लाइन गोला अपना जो फैसला सुना आ इस। पिलिने खुर्झाण हैं इसका नाम था मंजी उसका लिटरली नाम था मंजी जो चोरी पिया है हमी लोग की पीछ सभाइट हमना चाहिए कि उसने चोरी कियो हो हिगada कर प्रतार है कि जहां तक मुझे पता चला है कि उसने विस्फने तो ये कि इसे सजा देंगे लेकिन कुछ तरह से नहीं क्योंकि अगर हमारा बच्चा अगर हमारे शरीर में गंदा करता है तो इसका यह मतलब नहीं है कि हम अपने अंग को काट के प्रेक आइसा हम करते नहीं इसलिए इसको ऐसा सजा दिया जा जो ऩगैनों नहीं है यह मापी बागए जो उन्होंने यह किया वह सब को माणिया हूं गया हुए और सब कि सबने उसका प्लाउज किया और वो जो दंड़ नहीं हरिया हरिया बोला गया और जितने कहों के लोग हैं घर गर ँदा कि यह रह गया कि सब के लिए मानी हो गया किन्तु उस आर्मी का नाम चुकि मंजी था और उसने डंगरा चुलाया था तो उसका नाम हो गया डंगरा मजी वह हमेशार रहा गया तो यह कहानी इस तरह से अंत हुआ है इस कहनी और जो अमरे सोशल इसू को सुकति है और मैंने उनुने लिखनें इंप्रेस्टिञ तरिके से प्रसोद करने कोसिस और बहुत प्रते हैश्च जितिये सूरे में और जो emotions है वो universal है तो हमारे कहानियों में जो भी element होगी जो भी emotions होगा वो universal होगा तो यह मैं मेरा belief ऐसा ही है और इसी लिए भी मैं संताली में लिता चाहता हूं कि अगर में उसमें अपील होंगे तो universal हो जाएंगे बस यह बहुन करके मैं अपना बात खतम करना जाता हूं तो संताली में तुम पढ़ा के नहीं सुझाए थोड़ा सा संताली के लैंडविज के इस अगर इस गाने के बारे में नहीं एक मैंने बहुत इंट्रेस्टिंग गानी लिखी थी जो आइवी में को भी बहुत प्रसंद आता है वह संताली में बोलते हैं आतू टोला दौंग सुभई क्यां दौंग होता है एक डान्स का पौम है जो हमेशा साधी में बहुत रूप मस्ती होते हैं इसमें लड़के और लड़किया नाच्ती हैं डर्म बीट पर और उसका आलम ही कुछ हो रहा है क्योंकि हम बिलीब करते हैं कि आदिवासी चैसंताल का जो जो फिलोस्पिय जो तो इस कानी में मैंने कुछ गाना को जोड़ा है, जो दुसरे से मैंने बोरो किया है, तो मैं इस सब गाना को पढ़के सुना है। कानी का प्रिस्भूमी ऐसा है, कि चार लड़के रुते हैं गाओ के, तो लड़के क्या करते हैं, उनको सुचता रहता है गाओ में, कि कहां पे साधी क्या हो रहा है, उस तरह पर प्रोग्राम हो रहा है, तो अपने घरवालों को डोज दे करके, दोकात्र के राथ में भाग जाते हैं, और उपना ये मुजिक इंस्टुमेंट लेकर के, और वो उन्जॉय करते हैं और वहाँ से तो पहले से चल रहा होता है नाच गानते हैं, तो ऐसा ही सिटूएशन है, जहाँ पे लड़की एक साध नाच रही है, एक्शली उसका प्क् अम लोगों के संदालों के बीच में क्या हैं? कि लोग जब इस तरह का माहूल होता है, तो टुरं-키 डुरं अनो गाना बनाते हैं। जो होता है, वो इन्स्टैन्ड बनाते हैं, मतलब कि स्तरह से सामने वाला को ठston लूड़क करना है, तो उसी हाफ से करते हैं मतल़ से तो निदी निदी मोडे बुरू पारों थे, गातिं मा डंगोईन बगी आएकान, आलू सेम आज छुटव, आलू सेम खुलस भंगा, जावगेन हिजु सेनो तुलरीय, खुलस रोड लाना नालूं बगी, ये एक्षरी गाना है, मैं खानी पाता हूँ, तो एक्षरी इसका ला परवत के पात लिया जा रहा है, तो मेरा जो प्रिया है, वो तो वाला ही रजाएगा, तो उसको बोलता है कि तो उसमें निराज अधास होने के जोलत नहीं है, बीच-बीच में आएंगे, इसलिए फूश रोगे, तो तुलस का जवाब रगा देता है, एक्षरी एक्षरी चिकाते हम बगिये दें, चिकाते हम बगिये दें, जिवी लोक दें, हरात कुरा आगे हम भुलो लिदें, आस भरसा कते हैं तुलर की दें, आडे पासे डाम डाई कते हम बगिये दें, तो वो बोलता है, कि ये प्रिया, ये प्रिया, मुझे छोड़ के क्यों जा रहे हो, वो लोग के बीच में वाताला जो कन्वरिशेशन हो बहुत इंट्रेस्टिंग होता है और ये लोग आज भी उसी पॉइंट पे बना लेते हैं ऐसा नहीं कि वो लिरिक सोच के आता है उदर से जैसा यह होगा कुष्यन हो अदर से वैसा जवाब आए तो ये एक एक्जाम्पल आए तो ये आए कर दो दो आएजार भॉट में वोगाले हो टाए आए तो ये अजिया आए भाव होगाइ नहीं कि वे घुटारा साथ में व्हाईब चानलय हो पर प्रॉटा को ये प्रॉट होगा को नहीं हो जो